एक फोजी का दर्द क्या होता है उन कुरसी वारों को दिखाना चाहूंगी बताना चाहूंगे एक फोजी की मजबूरी हमें मत छुट्टी दो हमें मत छुट्टी दो मत भत्ता दो बस काम यही अब करने दो चाहे वेतन आधा कर दो पर कुतों में गोली भरने दो हर हर मोधी घर घर मोधी यह नारा सर के पार गया इक दो कोडी का जेहादी सैनिक को थपड मार गया अरे थपड खाए गदारों के इतने भी मजबूर नहीं हम भारत मागे सैनिक है कोई भड़े के मजदूर नहीं अब और नहीं लाचार करो हम जीते जी मर जाएंगे खुद को देख न पाएंगे इस वर्दी पर शरमाएंगे फोजी वर्दी पर शरमाएंगे या तो कस्मीर उन्हें दे दो अरे सुन लो सुन लो दिल्ली वालो सुन लो या तो कस्मीर उन्हें दे दो या आरपार का काम करो अब सैना को दो जिम्मेदारी तुम दिल्ली में आराम करो तुम कुरसी पे आराम करो इस राजनीति ने गाटी को सरदर्द बना कर छोड़ा है, भारत के वेर जवानों को ना मर्द बना कर छोड़ा है, मा का आचल सुच रहे, हम गागी भी बन सकते हैं, दिली गर्यू ही मोन रही हम बागी भी बन सकते हैं, हम बागी भी बन सकते हैं एक मा कस्मीर में पिटने वाले फोजी बेटे से क्या कहती है जब देखती है कि उसका बेटा किस रहगतदारों से थपड़ खा रहा है तो क्या कहती है कि फोन किया माने बेटे को तूने नाक कटाई है तेरी बेहना से सब कहते बुझ दिल तेरा भाई है बुझ दिल तेरा भाई है अरे ऐसी भी क्या मजबूरी थी एबेटा ऐसी भी क्या मजबूरी थी ऐसी क्यालाचारी थी कुछ कुछ कुटों की टोनी कैसे तुम सेरों पर भारी थी तुम सेरों पर भारी थी गीदर बेटा पैदा करके वो मा कहते है एक फोजी से के गीदर बेटा पैदा करके मैंने कोखल जाई है तेरी बेहना से सब कहते बुजदिल तेरा भाई है बुजदिल तेरा भाई है अब वो फोजी अपनी मा के बात सुनकर कहता है कि मा इतना भीला चार नहीं था मा मेरी मजबूरी थी उपर से फर्मान नहीं था चुपी बहुत जरूरी थी सरकारे ही पिटवाती है मा हम कौन गदारों से गोली का आदेश नहीं है दिल्ली के दरबारों से गिन गिन कर मैं बदला लूँगा कसम याज खाता हूँ तु गुडिया से कह दे मा ना बुझ दिल उसका भाई है सुनकर नाटा लो यारो सिर्फ सुनकर नाटा लो यारो एक फोजी के ज़स बातों को अधोनी होने से पहले फैला दो इन बातों को तुम फैला दो इन बातों को बहना के सचे भाई हो तो सब को बता दो इन बातों को एक फोजी का दर्द भरत मता की जे, भरत मता की जे, भरत मता की जे